हेलो दोस्तों, आप में से कुछ लोग ये पूछ रहे हैं कि retail banking का एग्ज़ाम या ELECTIVE पेपर को दें या ना दें। सबसे पहले तो सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्होंने एबीएम का पेपर, बीएफएम का पेपर पास कर लिया है या उन्होंने कुछ पेपर पहले पास किए थे और केवल एक आध पेपर रह गया था और इस बार उन्होंने CAIIB कंप्लीट कर लिया है। वो पांच पेपर और नेगेटिव वाले सिस्टम से तो बच गए। बट जिन लोगों के मार्क्स किसी पेपर में 44 या 49 आए हैं और उनका 50 रिक्वायरमेंट है या 45 की रिक्वायरमेंट थी एबीएम में या बीएफएम में, उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि रिटेल का पेपर देना चाहिए, क्योंकि लास्ट में एक दो बार ऐसा हुआ है कि वन मार्क्स का चेंजेज कभी-कभी ग्रेस मार्क मार्क के रूप में कभी-कभी आईआईबीएफ ने किया है। ये ज़रूरी नहीं कि इस बार कर ही देगा, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी तो है। दूसरी बात, अगर आप रिटेल का एग्ज़ाम देते हैं और आपने आगे बैंकिंग में रहना है और CAIIB या JAIIB करना ही है, तो जिन लोगों को CAIIB करना है उनके लिए रिटेल का पेपर अपीयर होना अच्छा है। क्यों? रिटेल में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आगे चल के कभी एबीएम बीएफएम में रिपीट मार देते हैं और आपको ये एग्ज़ाम देने की प्रैक्टिस होती है। बहुत डिफ़िकल्ट सेंटर है, बहुत ऐसी कंडीशन है कि आप नहीं जा पा रहे, तो एक अलग बात है। बट मैं कभी भी ये नहीं कहूँगा कि रिटेल का पेपर या ELECTIVE पेपर नहीं देना चाहिए। तो मेरी अल्टीमेट एडवाइस ये है कि ये पेपर देना चाहिए। और अगर आप इसमें दे, देखना चाहते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें आने वाली हैं, तो जो हमारा वीडियो बना हुआ है रिटेल की स्ट्रेटजी का, उसको देख सकते हैं। और उसके साथ-साथ एक बात और कि हमारी जो रिटेल की कुछ इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं वो भी शुरू हो रही है, जैसे संडे को 9:30 पे और ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, वहाँ पर आपको यूट्यूब के लिंक के थ्रू ये मालूम हो जाएगा कि कौन-कौन सी क्लासेस हो रही है। और हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड कर लीजिए लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए। और एक 3000 वाला जो स्पेशल discount चल रहा है वो दोबारा ओपन हो गया है। और जिन लोगों का अभी भी एग्ज़ाम रह गया है, एक पेपर रह गया, दो रह गया या तीनों रह गए, या नए वाले सिस्टम में नए पेपर्स के साथ नेगेटिव मार्किंग्स में उनको मई जून के एग्ज़ाम में जाना ही है, उन लोगों के लिए ऑफ़र अवेलेबल है और कूपन कोड वगैरह सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा जिसमें रिटेल की स्ट्रेटेजी बता रखी है। और मेरी तरफ से अल्टीमेट एडवाइस ये है कि आपको रिटेल का पेपर देना चाहिए, क्योंकि आपने फॉर्म भरा है, फॉर्म भरने के बाद उसमें एग्ज़ाम देने से कुछ ना कुछ तो आपको नया मिलेगा ही मिलेगा और आपकी एक प्रैक्टिस होगी कि नेक्स्ट जब मई जून में आप जा रहे हैं तो वहाँ हेल्प करेगा। और अगर आपके बहुत ही कम मार्क्स हैं तो एक बार कोई सोच सकते हैं कि छोड़ो क्या फ़ायदा, लेकिन जिनका वन मार्क्स वाला मामला है तो उनको एग्ज़ाम देना चाहिए। ठीक है, तो मेरी बात आप मानिएगा। Thank you so much.